दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे Mox cv 625 mg tablet के बारे में। बेसिकली हमको बात करना है amoxicillin और potassium Clavulanate के बारे में। हमने एग्जांपल के तौर पे आपके लिए सामने एक रखा है एक टैबलेट Mox cv। आप कोई भी टैबलेट जो आपके डॉक्टर आपको एडवाइस करते हैं या जो आपके डॉक्टर आपको कहते हैं, आपको वही टैबलेट लेना है। आपको किसी खास टैबलेट के लिए कोई बाउंड या कोई बाउंडेशन नहीं है। तो सबसे पहले आप ये जानेंगे कि इसका यूज़ क्या होता है, कैसे इसका इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद आप इसके साइड इफ़ेक्ट जानेंगे, इसका सही डोज जानेंगे और कब इसका इस्तेमाल नहीं करना है amoxicillin का, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। तो इस वीडियो को आप ध्यान से अंत तक देखते रहिए ताकि आपको सही जानकारी हो, आपको कहीं भी दवा का कोई नुकसान साइड इफ़ेक्ट ना आए। और एक बात और, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस वीडियो आगे आने वाली वीडियोज़ आसानी से मिलती रहें। सबसे पहले आप ये जानें कि ये जो दवा है Mox cv, इसमें आपको दो साल्ट मिलता है। नंबर एक है amoxicillin और दूसरा है potassium Clavulanate. Amoxicillin इसमें 500 है और potassium Clavulanate 125 mg है। दोनों को मिला के 625 mg का एक टैबलेट हो जाता है। तो ये इसका कंपोजिशन हुआ। अगर हम इसके इस्तेमाल के बारे में बात करें, उसके बाद हम इसके साइड इफ़ेक्ट और यूज़ के बारे में बात करेंगे, डोज़ के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम इसके यूजेस के बारे में बात कर लेते हैं, कहाँ कहाँ पे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि amoxicillin एक एंटीबायोटिक है जिसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है। किसी भी, कोई भी किसी को बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, ज़ख्म है, फोड़ा है, ऑपरेशन है, या कभी-कभी नमूनिया है, या किसी को यूटीआई है, इवन टाइफाइड की कंडीशन भी कभी-कभी इस्तेमाल होता है। यानी कि किसी भी तरीके का अगर किसी को बैक्टीरियल इन्फेक्शन, मोटा-मोटा आप ये समझ लीजिए कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए स्किन में किसी को फोड़ा है या कोई ऐसी चीज़ जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, उसमें हम इसका इस्तेमाल या डॉक्टर इसका इस्तेमाल कराते हैं पेशेंट को। यानी कि किसी भी तरीके के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए potassium Clavulanate या amoxicillin का इस्तेमाल किया जाता है। अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट पे आ जाएं पहले, उसके बाद हम डोज और के बारे में बात करेंगे। अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे, बारे में बात कर लें तो कोई बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट इसका देखने को नहीं मिलता है। जिसको ये दवा सूट करती है उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन कुछ लोगों को लूज़ मोशन है, पेट में दर्द है, मतली जैसी कंडीशन हो सकती है। लेकिन अगर ये कंडीशन बहुत ज़्यादा हो जाए, बहुत ज़्यादा उसको प्रॉब्लम होने लगे, तब उसको फ़ौरन अपने डॉक्टर के पास, जिसने उस दवा को लिखा है उसके पास जाना है, उसको बताना है। अगर डॉक्टर के समझ में आता है कि दवा चेंज करना है, दवा को बंद करना है, तो वो बंद करेगा या चेंज कर देगा, वरना हो सकता है कि उस दवा को कंटिन्यू कर दे, कोई दवा, कोई और दवा साथ में ऐड कर दे। तो ये इसका साइड इफ़ेक्ट हो गया। अगर हम इसके डोज़ के बारे में बात कर लें तो आमतौर से जो amoxicillin का डोज़ होता है वो एडल्ट में 500 mg का एक कैप्सूल या टैबलेट दिन में तीन बार चल सकता है। तो उसी तरीके से ये टैबलेट भी आमतौर से डॉक्टर्स दिन में दो बार इस्तेमाल कराते हैं। लेकिन अगर किसी पेशेंट की कोई इन्फेक्शन ज़्यादा है, उसको प्रॉब्लम ज़्यादा है, तो दिन में तीन बार भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये डिपेंड करता है डॉक्टर और पेशेंट पे कि उसकी पेशेंट की कंडीशन कैसी है और डॉक्टर कैसा उसको समझ रहा है। अब अगर हम ये बात कर लें कि कब आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना है। तो दोस्तों, अगर आपको amoxicillin से एलर्जी है या potassium Clavulanate से एलर्जी है, किसी किसी भी साल्ट से एलर्जी है, तब आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप कोई दूसरी दवा इस्तेमाल कर रहे हैं जिसमें amoxicillin या potassium Clavulanate है, तब भी आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना है। अपने डॉक्टर से मशवरा करने के बाद ही इस्तेमाल करना है। इसी तरीके से डॉक्टर से बगैर कंसल्ट किए, यानी कि डॉक्टर से बगैर मशवरा किए, बगैर पूछे आपको किसी भी दवा का सेवन नहीं करना है। Amoxicillin और potassium Clavulanate ये सारी दवाएँ डॉक्टर से मशवरा करने के बाद ही आपको इस्तेमाल करना है। दोस्तों, ये रही जानकारी Mox cv 625 के बारे में। अगर आपको जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और दोस्तों दोस्तों के साथ शेयर करें।